नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और स्वागत है आज के इस वीडियो में, जहां पर आज हम बात करने वाले हैं इंडिया की one of the most famous 7 seater MPV car के बारे में। ये कार फेमस है अपने प्रैक्टिकल स्पेस के लिए, अपनी अफोर्डेबल प्राइसिंग के लिए। उसी के साथ साथ ये कार एक मास ऑडियंस को टारगेट करती है जिनका बजट है कम बट उन्हें एक 7 सीटर कार चाहिए। 2023 का आप बिल्कुल अपडेटेड वेरिएंट अपने सामने देख रहे हो, तो इसे कवर करना डेफिनेटली मेरा फ़र्ज़ बन जाता है। इस वीडियो में करेंगे हम इसका एक detailed walk around, specification, pricing, सब कुछ आपके साथ यहाँ पे शेयर करने वाले हैं। हम शुरुआत करना चाहेंगे हम इसके वेरिएंट एक्सप्लेनेशन के साथ। तो यहाँ पर हमें 4 वेरिएंट्स कंपनी ऑफर करती है, RXL, RXE, RXT और RXZ। ये अभी अपने सामने आप देख रहे हो RXZ, जिसे आप almost top of the trim समझ सकते हो। यहाँ पर हमें ऑटोमेटिक वेरिएंट भी कंपनी ऑफर करती है, मैनुअल भी ऑफर करती है। इसमें आपको डुअल टोन का भी ऑप्शन कंपनी शेयर कर देती है। हाँ, ऑटोमेटिक अगर ट्रिम की हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमें 3 वेरिएंट्स में ऑटोमेटिक ट्रिम जो है वो कंपनी ऑफर कर देती है, तो वो एक काफ़ी अच्छी चीज़ बन जाती है। सिर्फ बेस वेरिएंट में आपको मैनुअल का ऑप्शन मिलेगा, उसके बाद ऊपर के सभी वेरिएंट्स में आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल मन चाह आप प्रेफर कर सकते हो। अगर हम बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की, तो 6,33,000 रुपीज़ से स्टार्ट हो जाती है ex showroom and goes till up to 8,97,000 rupees ex showroom. ये जो वेरिएंट अभी अपने सामने देख रहे हो, जैसा कि मैंने बताया RXZ रहने वाला है, तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो आ जाता है अपना 8,22,000 रुपये, मीन्स 8,22,000 रुपीज़। एंड ये ऑन रोड आपको लगभग लगभग हरदोई में, रेनॉल्ट हरदोई पे 9.5 लाख की पड़ जाती है। बाकी आप डीलरशिप से कांटेक्ट कर सकते हो, उस टाइम पे चल रहे ऑफर्स एंड डिस्काउंट्स के साथ ये आपको हो सकता है थोड़ी और अफोर्डेबल पड़ जाए। बाकी अगर आपको रेनॉल्ट का कोई भी प्रोडक्ट चेक करना हो तो आप डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो रेनॉल्ट हरदोई से। कॉन्टैक्ट डिटेल्स हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी हैं। अभी हम बात करते हैं जब 9 लाख रुपए के आसपास आप खर्चा कर दोगे तो इस वेरिएंट में आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। तो सबसे पहली बात तो आ जाते हैं की पे। ये smart card key one of the attractive portion है इस कार का। रेस्टोरेंट वगैरह में जाओगे या फिर कहीं पब्लिक पार्टीज़ में जाओगे ना, तो डेफिनेटली आपकी की जो है ना वो बिल्कुल यूनिक रहने वाली है। बाकी अभी I think आपने एक चीज़ ऑब्जर्व भी की होगी, कार के पास जा रहा था, दूर जा रहा था, कार अपने आप आवाज़ कर रही थी, तो ये फीचर इसमें आता है, दूर जाते ही लॉक हो जाती है, पास आते ही अनलॉक हो जाती है। इसी वजह से यहाँ पर कोई रिक्वेस्ट सेंसर नहीं आता है, कार खुद से सेंस कर लेती है कि भाई कार का मालिक अब कार के पास आ चुका है चाबी लेकर, तो चलो हम दरवाजे खोल देते हैं। बाकी ऐसी तो कुछ किया जाती है। यहाँ पर आने वाले बटन्स का थोड़ा सा फंक्शन समझा दूँ, लॉक अनलॉक, यहाँ से लाइट, और यहाँ से आप अपने बूट को ओपन कर सकते हो। इलेक्ट्रॉनिक वाला नहीं है, बस सिंपली ओपन हो जाता है। बाकी की में इतने फीचर्स हैं इस प्राइस पॉइंट पे, तो कार में कैसे रहने वाले हैं अभी वो ज़रा समझ लो। फ्रंट प्रोफाइल देख लो एक बार, काफ़ी ज़्यादा यूनिक है। सेंटर में आपको यहाँ पर बड़ा सा क्रोम में रेनॉल्ट का लोगो कंपनी ऑफर कर देती है। इसकी वजह से कहीं ना कहीं इसकी जो फ्रंट प्रोफाइल है ना वो काफ़ी ज़्यादा बल्कि फील होती है। बाकी आपको ग्रिल में भी क्रोम के एसेंट्स कंपनी शेयर कर देती है, वो चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो। बाकी अपनी यहाँ पर जो मैट प्लास्टिक है उसका यहाँ पर यूज़ किया गया है। इधर आ जाएँ तो ये आ जाता है अपना हेडलाइट का सेटअप। अब यहाँ पर रिफ्लेक्टर बेस्ड आपको हाई बीम मिल जाती है, बाकी लो बीम अपनी प्रोजेक्टर बेस्ड रहने वाली है। सेटअप ये हेलोजन है, डिसेंट रहता है, फॉग में आपकी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी विजिबिलिटी ला के देगा। बाकी टर्न सिग्नल इंडिकेटर यहाँ पर आ जाता है जो कि अपना बल्ब टाइप रहने वाला है। नीचे की साइड आपको इस वेरिएंट में एक DRL भी मिल जाता है। बाकी इस हाउसिंग के आसपास क्रोम का यूज़ किया गया है एंड यहाँ पर थोड़े से जो वेंट टाइप मतलब टेक्सचर दिया गया है वो एक्चुअल वर्किंग नहीं है, बट कहीं ना कहीं ओवरऑल जो लुक है वो इन्हेंस कर देते हैं। बाकी थोड़ा क्रोम का यूज़ हेडलाइट के अंदर भी किया गया है, तो वो चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो जो कि मतलब इसके ओवरऑल लुक को इन्हेंस कर देता है। बाकी नीचे अपनी स्किड प्लेट आ जाती है, इधर अपना सिल्वर कलर है। बाकी ये पूरा का पूरा जो क्लैडिंग है वो मैट ब्लैक रहने वाली है एंड ये ओवरऑल कार में कंटिन्यू की गई है, आप देख सकते हो। यहाँ व्हील के ऊपर भी ये सिमिलर चीज़ ऑफर करती है कंपनी। बाकी आ जाए साइड में, सो ओवरऑल एक बार आप इस कार को देख लो। साइड की प्रोफाइल में सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव पोर्शन आ जाता है ये देखिए। सबसे पहली बात तो अगर हम टायर प्रोफाइल की बात करें सो यहाँ पर हमें कंपनी ऑफर कर रही है, ये देखिए 185/55 R15 15 inches का। अब ये जो है ना दूर से दिखने पे कोई भी इसको एलॉय कहेगा, बट एक्चुअली ये एलॉय नहीं है, ये स्मार्ट रिम्स हैं जो कि थोड़ा सा मतलब आप ये कह सकते हो पैसे को बचाने के लिए कंपनीज यूज़ करती हैं, क्योंकि अफोर्डेबल प्राइसिंग पे उन्हें अपना प्रोडक्ट लाना होता है। बाकी आपको इधर वेंटिलेटेड डिस्क कंपनी ऑफर करती है। रियर की साइड हमें ड्रम ब्रेक ऑफर की जाती है, सो वो एक चीज़ बन जाती है। ओवरऑल जो साइड के लुक है वो एक बार आप देख सकते हो। विंडो साइज़ जो यहाँ पे विंडो का एरिया है ना वो भी काफ़ी डिसेंट रहता है। सारे के सारे जो डोर हैंडल्स हैं उस पर क्रोम का वर्क किया गया है। बाकी आपको रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता, वो चीज़ मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। आ जाए ORVM की तरफ तो आप यहाँ पे देख सकते हो अपना ब्लैक्ड आउट ORVM आ जाता है एंड नीचे अपना यहाँ पर थोड़ा सा मैट ब्लैक का यूज़ किया गया है। टर्न सिग्नल इंडिकेटर की पोजीशनिंग इसके ऊपर कंपनी ने दे दी है। बाकी साइड में आप क्लैडिंग देख सकते हो कुछ इस टाइप से। बेस वेरिएंट में इंडिकेटर इधर आ जाता है एंड पूरा का पूरा फेंडर क्लीन रहने वाला है। जो कट्स हैं कोई काफ़ी शार्प कट्स यहाँ पे नहीं दिए गए हैं क्योंकि एक MPV car है, सो उसी तरीके से इसकी डिज़ाइनिंग भी की गई है। चलें पीछे की साइड, सो एक बार देख सकते हो आप ओवरऑल कार पीछे से कैसी लग रही है। ठीक है, शुरुआत करना चाहेंगे इधर से तो सबसे पहली बात तो हाई माउंट स्टॉप लाइट आ गई, इधर अपना वॉशर आ गया, ठीक है। डीफॉगर यहाँ पर कंपनी शेयर कर रही है। रियर में वाइपर भी आ गया, wiper, washer, defogger, high mount stop light, ये सारी की सारी चीज़ें आ गई। उसके बाद सेंटर में अपने यहाँ पे रेनॉल्ट का लोगो, ये अपना triber की बैजिंग, इधर अपना कैमरा आ गया। कैमरा की क्वालिटी हम आपको अंदर दिखा देंगे। यहाँ पर नंबर प्लेट के लिए लाइट आ जाती है, इधर आपकी नंबर प्लेट लग जाएगी। इधर रेनॉल्ट का लोगो एंड बाकी ये रही अपनी हेलोजन में टेल लाइट, रिवर्स लाइट और जो ब्रेक लाइट है वो भी यहाँ पर हेलोजन कंपनी शेयर कर रही है। एंड टर्न सिग्नल इंडिकेटर अपना यहाँ पर बल्ब टाइप रहने वाला है। सो वो एक चीज़ बन जाती है। बाकी ऊपर अपने रूफ रेल्स आ जाते हैं एंड अपना माइक्रो एंटीना कंपनी शेयर कर रही है। बाकी जो डुअल टोन है ना वो और भी ज़्यादा प्रीमियम लगता है इस कार के अंदर मुझको पर्सनली। इधर साइड आ जाएँ तो ये देख सकते हो ओवरऑल सिमिलर चीज़ें यूज़ की गई हैं। क्लैडिंग मैंने बताई थी पूरी कार में दी गई है, बस साइड में डोर्स के ऊपर नहीं है। पीछे आप देख सकते हो एंड पीछे का जो बम्पर है उसमें भी आपको सिमिलर क्लैडिंग और स्किड प्लेट का यूज़ होते दिखेगा। बाकी एग्जॉस्ट की जो टिप है वो I think आपको ये देखो विजिबल होगी, सो वो कुछ इस टाइप से आ जाती है। बाकी ओवरऑल इधर कोई मतलब काफ़ी बड़ी चीज़ें नहीं दी गई हैं। हाँ, डेफिनेटली आपको यहाँ पर फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करें इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की तो 40 लीटर्स का यहाँ पर fuel tank capacity company share कर रही है। इसे हम ऐसे एक्सेस नहीं कर सकते, इसे हम सिर्फ अंदर से ही ओपन कर सकते हैं। अभी चलें फर्स्ट रो में। सो डोर से करेंगे शुरुआत। तो सबसे पहली बात तो ये काफ़ी पुराना है, मतलब ये आजकल की कार्स में आ रहा है, तो वो थोड़ी सी एक अलग चीज़ बन जाती है। पर इसके ऊपर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा। इधर अपना यहाँ पर डोर हैंडल पे सिल्वर का यूज़ किया गया है। इधर अपने विंडो के कंट्रोल्स आ जाते हैं, ये आ गए अपने ORVM के कंट्रोल्स। इधर आप अपना थोड़ा सा कॉइन वगैरह रख सकते हो। स्पीकर की प्लेसमेंट यहाँ पे की गई है। जो डोर पॉकेट्स हैं वो भी यहाँ पर काफ़ी डिसेंट रहने वाली हैं। बॉटल वगैरह आप I think half litre की बॉटल जो है वो ईजिली से कैरी कर लोगे। चलें कार के अंदर। सो इधर से शुरुआत करते हैं। यहाँ पर अपना एसी वेंट आ जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा क्रोम का यूज़ किया गया है। इधर अपना सिल्वर का भी यूज़ कंपनी ने कर रखा है डेफिनेटली। एंड उसी के साथ साथ आप यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा जो टेक्सचर है वो दिया गया है। अपना black and beige basically colour theme अंदर रहने वाली है। बाकी ये थोड़ा सा जो सिल्वर है ना वो इसमें मतलब चेरी ऑन केक आप समझ सकते हो, वो चीज़ यहाँ पर दी गई है। बाकी push start button company share करे वो इधर नहीं, वो दूसरी तरफ दिया गया है। इधर अपने लाइट के कंट्रोल्स आ जाते हैं। इधर अपने आगे वाइपर के कंट्रोल्स, सेंटर में रेनॉल्ट का लोगो, यहाँ पर आ गया आपके मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स, तो वो चीज़ें एक आ जाती है। इधर अपना थोड़ा सा कॉल का कंट्रोल दिया गया है। बाकी थोड़ा सा सिल्वर का यूज़ किया गया है इसके ओवरऑल लुक को इन्हेंस करने के लिए। बॉटम थोड़ा सा फ्लैट टाइप का यहाँ पर स्टीयरिंग में दिया गया है। स्टीयरिंग को आप एडजस्ट भी कर सकते हो, आप देख सकते हो यहाँ से। सो ये तो सिर्फ टिल्ट है, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट कंपनी शेयर नहीं करती है। इधर आ जाता है अपना स्पीडोमीटर, RPM आ गया, इंजन टेम्परेचर, फ्यूल गेज, यहाँ पर सारे के सारे वार्निंग लाइट्स आ जाती हैं। सेंटर में MID दी गई है जहाँ पर ड्राइविंग रिलेटेड सारा डाटा आपको शो हो जाएगा। ट्रिप्स आ जाती हैं, अपना स्पीडोमीटर भी आ जाता है, उसी के साथ साथ अपना ऑडोमीटर वगैरह भी यहाँ पे कंपनी ने दे रखा है। ऊपर अपना रेनॉल्ट की बैजिंग आ जाती है। डैशबोर्ड की बात की जाए, so one of the safest car है, तो इस वजह से जो कैबिन इसका है ना वो थोड़ा सा प्रीमियम प्लस थोड़ा सा रफ एंड टफ आपको डेफिनेटली फील होगा। इधर अपने दो AC के वेंट्स आ जाते हैं। बाकी आप इधर देखिए एक चीज़, ये रहा अपना एक ग्लव बॉक्स, ठीक है। सेगमेंट की एकलौती कार है जो ये सेम फीचर अपने साथ शेयर करती है। दो दो ग्लव बॉक्स आ जाते हैं जो कि काफ़ी बढ़िया चीज़ बन जाती है। काफ़ी प्रैक्टिकल स्पेस आपके साथ ये शेयर करेगी। 20.32 सेंटीमीटर्स या फिर कह लो 8 इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको कंपनी ऑफर कर रही है। काफ़ी ज़्यादा फ्लूइड क्वालिटी इसकी रहने वाली है। रिवर्स पार्किंग कैमरा की अगर मैं बात करूं तो वो डेफिनेटली मैं आपको यहाँ पे शो करना चाहूँगा। क्वालिटी देख सकते हो काफ़ी अच्छी रहने वाली है। शोरूम के अंदर खड़ी हुई है, थोड़ी लाइटनिंग कंडीशंस डिम है एंड प्राइसिंग के अकॉर्डिंग काफ़ी डिसेंट है। रिवर्स पार्किंग आपको सेंसर्स भी कंपनी शेयर कर देती है जो कि बेस वेरिएंट से ही आपको मिल जाएंगे। सो ये एक चीज़ बन जाती है। नीचे अपने देख सकते हो डिफॉगर आ गया, ये आ गया अपना हैजार्ड, सेंट्रल लॉकिंग एंड ये आ गया अपना ट्रैक्शन ऑन एंड ऑफ। इधर अपने एसी के कंट्रोल्स आ जाते हैं, वो देख सकते हो पूरे के पूरे एसी के कंट्रोल्स आ गए। उसके नीचे ये पुश स्टार्ट बटन आ गया, यहाँ पे आप अपना फ़ोन वगैरह प्लेस कर सकते हो। नीचे भी थोड़ा सा स्पेस दिया गया है, एक ऑक्सिलरी पोर्ट और एक अपना USB port company ने दे रखा है। अभी जो हम रिव्यू कर रहे हैं वो 5 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स रहने वाला है, ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन यहाँ पर आता है। रिवर्स में डालने के लिए आपको इसे थोड़ा सा प्रेस, इसे कुछ ऊपर की तरफ खींचना पड़ेगा, तब आप इसे रिवर्स में लगा पाओगे। ये आ गई अपनी हैंड ब्रेक एंड बाकी यहाँ पर और कुछ भी नहीं दिया गया। आर्मरेस्ट वगैरह यहाँ पर कंपनी शेयर नहीं करती है, बट डेफिनेटली आप देख सकते हो एक यहाँ पर कूल्ड स्पेस जो है वो कंपनी ने दे रखा है, तो कैंस वगैरह आप यहाँ पे रख सकते हो। बाकी ये अपने कुछ इस टाइप से कप होल्डर्स आ जाते हैं एंड बाकी अपनी आप सीट बेल्ट यहाँ पे लगाने वाले हो। फैब्रिक सीट्स रहती हैं। सीट की क्वालिटी की बात करें, अंडर थाई सपोर्ट डिसेंट लगा मुझे, बाकी सही है। लॉन्ग राइड्स में आपको कोई इशू फील होगा नहीं। ऊपर की साइड आ जाए तो ये रहा अपना ऑटो डिमिंग IRVM। बाकी भाई ये रहा मैं, हेलो, दिखा नहीं दिखा, हेलो हेलो हेलो। हाँ, अब वीडियो में यहाँ तक आ गए हो ना तो ध्यान से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, it will mean a lot for me. आगे बढ़ते हैं, ये आ गई अपनी लाइट्स, इधर अपना माइक आ जाता है ध्यान से लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी कर देना। इधर अपना माइक आ जाता है। बाकी ये रहा अपना सन वाइज़र, यहाँ पर थोड़ा टिकट होल्डर दिया गया है। इधर आ जाए तो sun visor with vanity mirror, ऐसे कुछ अपने हैंडल्स आ जाते हैं। तो ओवरऑल ये फ्रंट रो बन जाती है। चले सेकंड रो में देखिए पीछे के पैसेंजर्स के लिए आखिर कंपनी ने क्या क्या चीज़ें दे रखी हैं। पीछे चलने से पहले एक चीज़ बताना चाहूँगा, ये देखो एक एयर बैग, वो रहा अपना दूसरा एयर बैग, और यहाँ पर आपको सीट्स में भी एयर बैग कंपनी ऑफर करती है। तो ये एक काफ़ी बढ़िया चीज़ बन जाती है। 6 एयर बैग्स का आपको यहाँ पर कंपनी सेटअप ऑफर कर रही है। चलें सेकंड रो में। सबसे पहली बात तो डोर की क्वालिटी सिमिलर है, सिमिलर मटेरियल यूज़ किया गया, सिमिलर थीम भी यूज़ की गई है। विंडो का कंट्रोल ये आ गया, इधर अपना स्पीकर। सेकंड रो की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा ये स्पेशियस रहती है। 60-40 का आपको यहाँ पर स्प्लिट मिल जाएगा। एडजस्टेबल हेडरेस्ट है, 2 हेडरेस्ट हैं। सेंटर में आर्म रेस्ट आपको यहाँ पर नहीं दी गई है। 3 सीट बेल्ट आपको दी गई हैं, 2 अपनी 3 पॉइंट, एक अपनी 2 पॉइंट सीट बेल्ट। कार के अंदर अगर हम बैठे तो ये पीछे ये वाली जो सीट है ना वो ऑलमोस्ट मैंने पीछे कर दी थी, आगे बहुत ज़्यादा स्पेस था, उसके बाद भी मेरे पास यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा स्पेस बच गया है। पीछे 3 एडल्ट्स तो बैठ जाएंगे अगर मीडियम हाइट के, अगर 2 एडल्ट प्रॉपर भी हैं और एक बच्चा जो है ना वो डेफिनेटली आराम से बैठ जाएगा। बाकी पीछे के पैसेंजर्स का जो ख्याल है वो कुछ इस टाइप से रखा गया है। कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पर जो एसी के वेंट्स हैं वो कंपनी ने दे रखे हैं अपने यहाँ पर इस पिलर में, I think ये बी पिलर, हाँ बी पिलर में दे रखे हैं। सो वो एक चीज़ बन जाती है। बाकी पीछे बैठोगे तो कार कैसी लगेगी वो देख सकते हो। कुछ इस टाइप से जो लुक्स है ना वो आने वाले हैं। काफ़ी सिंपल लुक्स ये कार अपने साथ, फ्रंट से मतलब बाहर से और अंदर से काफ़ी सिंपल लुक्स ये शेयर करती है। बाकी हेडरूम वगैरह भी यहाँ पर काफ़ी डिसेंट मिल जाता है। अभी ये हो गया कुछ अपना सेकंड रो का मामला। कंफर्ट रिलेटेड कोई इशू होगा नहीं। थर्ड रो में अगर आपको जाना है ना तो एक्सेस तो आप इधर से भी कर सकते हो, बट मैं प्रेफर करता हूँ उधर से चलूँ क्योंकि उधर वाला जो स्प्लिट है ना वो 40 का स्प्लिट दिया गया है। थर्ड रो को एक्सेस करने के लिए सिंपल आपको इस नॉब को सिर्फ एक हाथ से ऑपरेट करना है। बूढ़े बच्चे, लेडीज़ कोई भी इसको उसे करके उठा लेगा। उसके बाद चलते हैं थर्ड रो में, देखते हैं थर्ड रो में क्या क्या चीज़ें हैं। So first impression was like अरे भैया ये कहाँ आ गए, क्योंकि देखो ये सीट्स प्रॉपर एडल्ट्स के लिए नहीं होती हैं, ये आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए, बहुत ज़्यादा उम्मीदें ना रखो। बट फिर भी 5-6 साल, 10 साल, 15 साल तक के बच्चे हैं ना, उनके लिए काफ़ी डिसेंट स्पेस बन जाता है। आप अपना यहाँ पर हाथ वगैरह रख सकते हो, ग्लास यहाँ पे दिया गया है, ग्रैब हैंडल कुछ इस टाइप से, पीछे के पैसेंजर्स के लिए एसी वेंट यहाँ पे दिया गया है, एक 12V का चार्जिंग सॉकेट भी है एंड 2 अपनी सीट बेल्ट आ जाती हैं एडजस्टेबल, आपको हेडरेस्ट भी यहाँ पर कंपनी शेयर कर देती है। बट डेफिनेटली जो प्रॉपर एडल्ट्स हैं वो यहाँ पर लॉन्ग राइड से नहीं कर सकते हैं, ये चीज़ मैं यहाँ पर डेफिनेटली कहना चाहूँगा। हाँ, बीच में आपको एक लाइट भी मिल जाती है, वो चीज़ मैं आपको बताना भूल गया था, कुछ इस टाइप से, ठीक है। चलें बाहर, फिर बात करते हैं बूट स्पेस के बारे में। अब बूट स्पेस की बहुत ज़्यादा उम्मीदें एक प्रॉपर 7 सीटर में नहीं होनी चाहिए किसी को भी। अब वो चीज़ क्यों है वो अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। सो यहाँ पर आपको एक कुछ इस टाइप से बटन दिया गया है, तो ये खुल गया भाई। अब देखिए, मैंने बोला था ना बूट स्पेस जब सारी सीट्स अप होती हैं तो कुछ खास नहीं बचता है। बट एक चीज़ मैं डेफिनेटली कहूँगा, जब ये सीट्स फोल्ड हो जाती हैं, क्योंकि 50-50 का फोल्ड आपको यहाँ पे दिया गया है। अभी देखिए ये हुआ इस टाइप से, एंड इसे भी हम करते हैं फोल्ड, ये हो गई इतनी। अब इसके बाद आपको यहाँ पे स्पेस मिल जाता है। और उसके बाद अगर आप 5 लोग राइड पे जा रहे हो, घूमने 5 लोग जा रहे हो, तो इन सीट्स को बहुत आसानी से आप रिमूव कर सकते हो। उसका मैंने एक डेडिकेटेड शॉर्ट डाल रखा है, तो उसे आप डेफिनेटली चेक कर सकते हो जाके। सो वो एक चीज़ बन जाती है। बाकी उन सीट्स को भी आप फोल्ड कर सकते हो अगर सिर्फ 2 लोग जा रहे हो, लगेज बहुत ज़्यादा है, इसे पूरा फोल्ड करके बेड तक बना सकते हो। तो ये एडवांटेज आपको यहाँ पे मिल जाएगी। उसके बाद बूट स्पेस कुछ इतना आ जाता है, ये देख सकते हो। अपनी पंचर रिपेयर किट और टूल किट्स वगैरह यहाँ पर कंपनी ने दे रखी है। अब ये देखो नट, ये नट किसके लिए है? ये नट है भैया इसके लिए, क्योंकि आपको स्पेयर व्हील नीचे कंपनी ऑफर करती है। तो एक चीज़ ये बन जाती है। इसे करते हैं बंद। अभी बात करते हैं ये इतनी फीचर लोडेड कार या फिर इतनी बजट में आने वाली एक MPV car किस पे रन करती है, मींस इंजन यहाँ पर हमें कौन सा कंपनी दे रही है। उससे पहले ये देखो, ये छोटा सा यहाँ पर टिंट यूज़ किया गया है। ये देखो भाई, ये कार है, ये अपना एक कैंप दिया गया है। सो वो यहाँ पे चीज़ बन जाती है जो कि रेनॉल्ट की सभी कार्स पे एक यूनिक थीम यूज़ की जाती है। अभी चलते हैं इंजन की तरफ, बोनेट वे को ओपन करते हैं, फिर इंजन के बारे में बात करें। तो यहाँ से अपना बोनेट वे ओपन होगा। हुड का वेट वाज डिसेंट, सो ये चीज़ बन जाती है। इंसुलेशन आपको यहाँ पे दिया गया है। कैबिन के अंदर नॉइज़ जो है वो थोड़ी पहुँच जाती है डेफिनेटली। आपको यहाँ पे 999 cc का 3 cylinder 4 valve engine company share करती है। BS6 phase 2 compliant engine है, वो चीज़ आपको यहाँ पर डेफिनेटली देखने से ही पता चल गया होगा। बाकी देख सकते हो एक्साइड की बैटरी है एंड जो कैबिन है वो काफ़ी एरी है, तो सर्विस के टाइम पे कोई इशू आएगा नहीं। बाकी आपके जो फ्लूइड्स हैं वो यहाँ पे जाते हैं, वॉशर फ्लूइड वगैरह इधर चला जाएगा एंड ओवरऑल कुछ इस टाइप से ये बन जाता है। सेफ्टी रिलेटेड कोई इशू होगा नहीं, आप खुद ही देख सकते हो। काफ़ी अच्छी खासी बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर कंपनी ने दे रखी है। बात करें अगर हम इसके पावर फिगर्स की, तो 71 bhp power and 96 newton metres of torque. अब ये पावर फिगर्स थोड़े से कंट्रोवर्शियल बन जाते हैं क्योंकि कुछ लोग कहते हैं पावर सफिशिएंट नहीं है, वहीं पे कुछ लोग कहते हैं सफिशिएंट है। हाईवे पे चलना है, रोडों पे चलना है तो डेफिनेटली ये पावर फिगर्स काफ़ी सफिशिएंट हैं। हाँ, बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस ओरिएंटेड कार एक 7 सीटर MPV नहीं हो सकती है। बाकी जिस प्राइस पॉइंट पे ये आ रही है, जिस टाइप की ऑडियंस को ये टारगेट करती है, उसे डेफिनेटली ये सारी चीज़ों से उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। सो इसे करते हैं अभी बंद। अभी हम फाइनली बात करते हैं, क्या आपको ये कार प्रेफर करनी चाहिए? सो डेफिनेटली मैं यस कह सकता हूँ, क्योंकि इस कार का डायरेक्टली कॉम्पिटिटर मार्केट में एग्जिस्ट ही नहीं करता है। 8-9 लाख रुपए की रेंज में भाई वैगनार के टॉप एंड ट्रिम्स पड़ते हैं जाके, स्विफ्ट वगैरह आपको मिलती है। अभी कोई एक ऐसी फैमिली है जहाँ पे 4 अडल्ट और 2 बच्चे या 3 बच्चे हैं, तो वो किस कार के साथ जाएं? तो डेफिनेटली उसी टाइप की ऑडियंस, उसी टाइप के कस्टमर्स इस कार को टारगेट करते हैं। और अगर तो आपकी भी सेम नीड है तो डेफिनेटली आप इस कार के साथ जा सकते हैं, वो आपकी जो नीड है ना उसे फुलफिल करेगा। बाकी सेफ्टी रिलेटेड आपको यहाँ पर कोई इशू होगा नहीं। काफ़ी अच्छी खासी रेटिंग्स इसने ग्लोबल एनकैप में अचीव की थी। उसी के साथ साथ बेस वेरिएंट से आपको आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट्स, ठीक है, 2 airbags, ABS, EBD, traction control जैसे फीचर्स आपको स्टैंडर्ड मिलते हैं। उसी के साथ साथ कहीं ना कहीं इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है, मीन्स ये देखिए मैं चद्दर की क्वालिटी बोल रहा हूँ, वो भी थोड़ी सी अच्छी मिल जाती है। So that's all about the Renault Triber. जितने भी नेसेसरी फीचर्स थे, इन्फॉर्मेशन दी, वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। इसके बाद अगर आपको कोई भी डाउट रहता है ना तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, डायरेक्टली शोरूम से भी कांटेक्ट कर सकते हो रेनॉल्ट से रिलेटेड किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी पाने के लिए। बाकी वीडियो जब यहाँ तक देख ही लिया है ना, तो एक बार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh.